बात साल 2024 के लोकसभा चुनावों की है और उस वक्त की है जब गुना शिवपुरी लोकसभा सीट से बीजेपी के प्रत्याशी ज्योतिरादित्य सिंधिया के लिए चुनाव प्रचार करने गृह मंत्री amit shah पहुंचे हुए थे। भरे मंच से amit shah ने एक वादा किया था KP Yadav को लेकर, जिन्होंने गुना शिवपुरी लोकसभा सीट छोड़ी थी ज्योतिरादित्य सिंधिया के लिए। वादा ये कि KP Yadav को लेकर amit shah ने और बीजेपी ने कुछ सोचा हुआ है और उनका ख्याल रखा जाएगा। लेकिन अब जब राज्यसभा को लेकर नाम की घोषणा हो गई है कि मध्य प्रदेश से किसे बीजेपी राज्यसभा भेज रही है, अब सवाल उठ रहा है कि आखिर amit shah के उस वादे का क्या हुआ, क्या KP Yadav के साथ धोखा हो गया है? ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, विस्तार से आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं MP Tak और मैं हूं आपके साथ आकांक्षा ठाकुर। दर्शकों को बता दें कि 2024 के लोकसभा चुनावों में गुना शिवपुरी सीट से ज्योतिरादित्य सिंधिया विजयी हुए, जिसके बाद उन्होंने राज्यसभा से इस्तीफा दे दिया। राज्यसभा कौन जाएगा, इसको लेकर काफी लंबी चर्चा रही और इसमें सबसे आगे नाम चल रहा था इसी सीट से सांसद रहे KP Yadav का, जो 2019 में सिंधिया को हराकर सांसद बने थे। हालांकि 2024 में उनका टिकट कट गया, सिंधिया को टिकट मिला। लेकिन अब जब राज्यसभा को लेकर बीजेपी ने यह साफ कर दिया है कि बीजेपी केरल से आने वाले George Kurien को राज्यसभा भेजेगी, ऐसे में अब सवाल उठ रहा है कि क्या KP Yadav के साथ धोखा हो गया है। आपको बता दें कि 2019 में KP Yadav ने सिंधिया का और कांग्रेस का साथ छोड़ा था, वो बीजेपी में शामिल हो गए थे। 2019 का लोकसभा चुनाव उन्होंने लड़ा और तब सिंधिया कांग्रेस के टिकट से चुनाव लड़ रहे थे और KP Yadav ने सिंधिया को हरा दिया। लेकिन 2020 में सिंधिया कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आ गए। 2024 में KP Yadav को गुना शिवपुरी लोकसभा सीट छोड़नी पड़ी, या यूं कहें कि बीजेपी ने उनका टिकट काट दिया और सिंधिया को यहां से चुनावी मैदान में उतार दिया। जिसके बाद ये माना जा रहा था कि अगर सिंधिया जीतते हैं तो उनका जो इस्तीफा होगा राज्यसभा से, वहां पर KP Yadav को बीजेपी एडजस्ट करेगी। और इन कयासों को हवा तब मिली जब खुद amit shah ने भरे मंच से ये कहा कि KP Yadav को लेकर लोग चिंतित ना हो, उनका ख्याल रखा जाएगा। माना गया कि इस लोकसभा चुनाव के बाद जो राज्यसभा को लेकर चुनाव होंगे, KP Yadav को बीजेपी राज्यसभा भेजेगी। लेकिन फिलहाल बीजेपी ने चौंकाने वाला फैसला ले लिया है और केरल से आने वाले George Kurien को मध्य प्रदेश के कोटे से राज्यसभा भेज रही है। ऐसे में ये सवाल उठ रहा है कि KP Yadav से, या फिर यूं कहें कि ग्वालियर शिवपुरी लोकसभा सीट की जनता से जो वादा amit shah ने किया था, अब उस वादे का क्या हुआ? क्या KP Yadav के साथ धोखा हो गया? जिस तरीके से बीजेपी ने यह बात कही थी कि KP Yadav का ख्याल रखा जाएगा, जब उनका टिकट काटा गया, उस वादे का अब क्या हुआ?
फिलहाल आपको ये बता दें कि बीजेपी ने राज्यसभा के लिए अपने नाम की घोषणा कर दी है। George Kurien राज्यसभा जा रहे हैं, लेकिन अब ये देखना होगा कि क्या बीजेपी के द्वारा KP Yadav को जो वादा किया गया था वो वादा बीजेपी पूरा करती है। आने वाले दिनों में क्या बीजेपी KP Yadav को संगठन में कोई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी देती है या फिर मध्य प्रदेश में उनका कद और ऊंचा करती है। लेकिन फिलहाल राज्यसभा जाने वाले नामों की फहरिस्त से KP Yadav का नाम गायब है, जिसके बाद अब कई तरीके के सवाल जो हैं वो उठते हुए दिखाई दे रहे हैं। पूरी रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। मध्य प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों के लिए बने रहिए MP Tak के साथ।